पहली बार जो काम सुरू किये तो थोड़ा आदमी सब दिखता था अजीब लगता था कि कोई देखे तो क्या काया कि काम कर रही है और लेकिन काये कि जो कह रहा कहने दीजे मेरे खुशी है अपने पदी को हाथ बटाने में वो अकेले करते थे हमको अच्छा नहीं लगता था इसलिए जो हम कहें कि हम भी काम करेंगे साथ जब तक थे अब तक ही करते थे कुछी दिनों के बाद उनका तबियत खराब हो गिया और बहुत हम इलाज करा नहीं हुआ सहीं दगाल हो गया सारा बोज मेरे उपर पर गया इसके बाद फिर हमने सोचा कि कैसे होगा फिर हम अपना इमत की हैं सोचे करके देखते हैं पांच गवाल वच्चा चार लड़की एक लड़का है लोगों का परहाई लिखाई कैसे होगा और जो है कैसे घर पर इवार चलेगा मैं ये कखेली तुथी लही कि किसी के यहां पर रह जाती तो हो जाता है इसलिए हम अपना काम सुरू कर दी अपना ही बीजनेस और वोले भी थे कि हमको अगर कुछ हो जागा तो तुम अपना संभाल देना आज नहीं करती तो किसके सहारे जिती है कौन करता पांच वच्चा को कौन पोस्ता कौन रखता यहां पर अपना जमीन खरीद के घर बनाएं जमीन खरीदे घर बनाएं लगता को नोपरी गवा प्रह ही लेखाये किались iç consent do आप समझेए कि मेरे परिवार में जो है मेरा ही वच्चा सबसे आगे है मेरे परिवार में किसी को जोग नेगे लड़का को जोगने काते हैं मतलब अगर चाती है मुझे भी अपने साथ इस काम में लगा सकती है लेकिन उन्होंने असा नहीं किया मुझे पढ़ाया लिखाया जॉब के काविल बनाया मेरी चारो सिस्टर को सब को ही पढ़ा रही है मतलब एजुकेशन जो है जो है एजुकेशन भी चेंज एवरिथिंग अभी भी जतना लड़की चाहेंगे पढ़ना पढ़ाएंगे अभी आगे बहुत कुछ करना है मुश्कील तो हर इंसान के साथ आती ही रहती है जिन्दगी में